अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बहुत ही टेस्टी chole bhature ki recipe. Chole bhature सभी को बहुत ही पसंद होते हैं और घर में बने हुए छोले भटूरे मिल जाए तो बस क्या बात है। तो मैं आपको टिप्स और ट्रिक्स भी बताऊंगी। छोले तो हम बहुत अच्छे बना लेते हैं बट भटूरे अच्छे नहीं बन पाते हैं। तो मेरी सारी टिप्स और ट्रिक्स को फॉलो कीजिएगा, आपके भी भटूरे एकदम परफेक्ट बनेंगे, फूले फूले बनेंगे, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। तो चलिए फटाफट से इसे बनाना शुरू करें। बनाने के लिए मैंने एक कप के करीब जो काबुली चना आता है वो ले लिया है। इसे मैंने रात भर अच्छे से भिगो दिया है। आपको जितना बनाना हो क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो इसे कुकर में ट्रांसफ़र कर दिया है। एक छोटे चम्मच इसमें हम नमक ऐड कर देंगे, आधा छोटा चम्मच मिर्चा पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर इसमें ऐड कर देंगे। दो छोटे तेज पत्ते मैंने ऐड कर दिए, एक टुकड़ा दालचीनी का और यहाँ पे चार से पाँच लौंग है, दो छोटी इलायची इसे ऐड कर देंगे। अब इसमें हम अब इसमें डेढ़ से दो कप के करीब पानी ऐड कर देंगे। थोड़ा पानी ज़्यादा ऐड करेंगे ताकि मटर जो हमारा जो है छोला मटर वो अच्छे से गल जाए, तो अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसमें हम एक आलू डाल देंगे, इसको हम यूज़ करेंगे छोले बनाने में। इसके ढक्कन लगा के हमें इसे गैस पे चढ़ा देना है। कम से कम चार से पाँच सीटी इसे लगा लेनी है। सीटी जो है आप अपने हिसाब से लगा लीजिएगा, सबकी कुकर अलग अलग होती है। यहाँ पे भटूरे का डो लगा लेंगे। तो दो कप के करीब यहाँ पे मैंने मैदा लिया है। मैं दो कप ही बना रही हूँ, आप चाहें तो ज़्यादा भी बना सकते हैं, कम भी बना सकते हैं। अब दो कप मैदे में आधा छोटे चम्मच मैंने यहाँ पे चीनी ऐड किया है, एक छोटे चम्मच इसमें हम नमक ऐड कर देंगे और एक चौथाई छोटे चम्मच इसमें मैंने बेकिंग पाउडर ऐड किया है और दो बड़े चम्मच इसमें हम दही ऐड कर देंगे। अब इसमें हम दो छोटे चम्मच के करीब इसमें रिफाइंड तेल ऐड कर देंगे। भटूरे की टिप्स और ट्रिक्स है फ्रेंड्स कि आप कभी भी भटूरे बनाएंगे तो बहुत उसे कस कस के दबा दबा के उसका आटा नहीं लगाइएगा। बहुत ही हल्के हाथों से यहाँ पे मिक्स करना है और बहुत ही हल्के हाथों से हमें इसका डो लगाना है और एक साथ बहुत ज़्यादा हम इसमें पानी नहीं ऐड करेंगे, थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका हमें डो तैयार करना है। डो जो तैयार करना बहुत एकदम सॉफ्ट डो तैयार करना है, बहुत ज़्यादा इसे हमें टाइट नहीं सानना है। और यहाँ पे डो को सॉफ्ट करने के लिए हम क्या करेंगे, पंच नहीं लगाएंगे। यहाँ पे हम 10 से 12 15 बार कम से कम इसे डो को पटकेंगे ताकि डो जो है हमारा इस तरह का हो जाए। थोड़ा सा रिफाइन तेल कर लगा के इस तरह से हम इसे खूब 10 से 15 बार पटकेंगे तो देखिए बिल्कुल हमारा जो डो है एकदम सॉफ्ट हो जाएगा, राउंड शेप में आ जाएगा। तो ऊपर से थोड़ा सा रिफाइन तेल लगा देंगे और गीले कपड़े से इसे कवर कर देंगे। कोई भी कपड़े को गीला करके पानी निचोड़ लीजिएगा और इसे 10-15 मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देंगे। इधर हमारा जो छोला है बहुत अच्छा सा गल चुका है, चार पांच सीटी लग चुकी है। फ्लेम ऑफ कर दिया था, सारा प्रेशर खुद से ही निकलने के लिए छोड़ दिया था। तो मैं दिखाती हूँ आपको कि छोला जो है गला है कि नहीं। तो देख सकते हैं आप छोला कितना अच्छा सा गल चुका है, एकदम अच्छा सा गला है हमारा। तो हम इसको क्या करेंगे कि आलू को निकाल लेंगे और इसे एक साइड पे रख देंगे। इसके मसाले की हम तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने कढ़ाई चढ़ाया है। अब इसमें हम चार बड़े चम्मच के करीब तेल ऐड कर देंगे।
अब इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच हम सफ़ेद ज़ीरा और एक पिंच के करीब इसमें हींग ऐड कर देंगे। बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट आएगी फ्रेंड। दो मीडियम साइज़ का प्याज को मैंने इस तरह से ऑमलेट कट में कट कर लिया है, बारीक बारीक चॉप कर लिया है, इसे हम ऐड कर देंगे। और प्याज को हमें तब तक पकाना है जब तक कलर चेंज ना हो जाए। थोड़ा सा इसका कलर हमें चेंज करना है, हल्का सा पिंकिश हो जाएगा, हल्का सा ब्राउन कलर आ जाएगा, तब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो देख सकते हैं प्याज का कलर चेंज हो गया, हल्का सी पिंकिश हो गई है। तो यहाँ पे जो मैंने मिर्च काट के रखी थी उसे ऐड कर देंगे। एक छोटा चम्मच इसमें हम लहसुन ऐड कर देंगे। लहसुन का ये पेस्ट है, तो इसे अच्छे से हम पका लेंगे एक आध मिनट के करीब, ताकि लहसुन का जो कच्चापन है वो बिल्कुल निकल जाए। और मीडियम फ्लेम पे यहाँ पे हम काम करेंगे। अब इसमें हम कुछ पाउडर मसाले ऐड करेंगे। तो देख सकते हैं एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर है, एक छोटा चम्मच इसमें ज़ीरा गुलकी का पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच इसमें हल्दी पाउडर और एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करेंगे। ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास ना अवेलेबल हो तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। तो इसमें हम ऐड कर देंगे और इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे ताकि जो मसाले हमारे जले नहीं, बहुत अच्छे से हमारे जो मसाले भून जाए। तो मसालों को यहाँ पे हमें तब तक भूनना है जब तक तेल सेपरेट ना हो जाए। तो बहुत अच्छे से हमें मसालों को यहाँ पे भून लेना है। तो देख सकते हैं मसाले जो हैं बहुत अच्छे से भून गए हैं, तेल भी अलग हो चुका है। तो इसमें दो बड़े साइज़ के टमाटर को मैंने इस तरह से ग्राइंड कर लिया है। तो सिंपली कोई भी आप टमाटर, दो मीडियम साइज़ का टमाटर या फिर बड़े साइज़ का टमाटर को कट करके इस तरह से ग्राइंड करके उसमें ऐड कर दीजिएगा। इससे ग्रेवी हमारी बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो अब जब तक इसे पकाएंगे हम, जब तक इसका तेल फिर से ऊपर ना आ जाए, फिर से तेल ना ये छोड़ दे, तो जब तक ये हमारा मसाला जो है बन रहा है, हम इसको जो डो हमारा है उसकी हम लोई काट लेते हैं। इसका हम एक एक पेड़ा बना लेंगे पहले। तब तक हमारा मीडियम फ्लेम पे उधर मसाला भून रहा है। तो देख सकते हैं डो हमारा बहुत अच्छा सा से, सेट हो गया है। मैंने इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट पे रख दिया था। इसे 2-3 बार और पटक लेंगे इस तरह से। हमें इसे गूंदना नहीं है, पंच नहीं लगा लगा के इसे तैयार करना है, नहीं तो क्या होगा कि बहुत ज़्यादा चिमड़ी हो जाएगी, मैदा ऐसे ही चिमड़ा होता है। तो देखिए इस तरह का लोई हमें इस तरह से लोई काटनी है इसकी, एकदम राउंड शेप में इजीली ये लोई बन जाती है, बहुत ही जल्दी बन जाएगी। तो इसी तरह से अगर हाथ में चिपक रही है तो रिफाइंड तेल थोड़ा सा लगा लेंगे और तब हम लोई काटेंगे तो बिल्कुल भी हाथ में ये चिपकेगी नहीं। तो इस तरह से कर लेना है और एक इस तरह से हमें लोई काट लेनी है इसकी, इजीली हो जाती है, ज़्यादा परेशानी नहीं होगी इसको बनाने में। और लोई काट के हम कभी भी तुरंत को भटूरे को बेल के तलेंगे नहीं, क्योंकि वही वजह होती है कि भटूरे जो है सुकड़ जाते हैं। आप मेरी सारी टिप्स को फॉलो कीजिएगा, आपके भी भटूरे एकदम परफेक्ट बनेंगे। मैंने क्या किया कि सबके ऊपर थोड़ा थोड़ा रिफाइंड तेल लगा दिया ताकि ऊपर से ये ड्राई ना हो, और फिर से इसे गीले कपड़े से कवर कर देंगे हम 10 मिनट के लिए, ताकि हमारी जो भटूरे एकदम परफेक्ट बने। जब हम बेले तो ये सुकड़ के छोटी ना हो जाए।
तो देखिए इधर मसाला भी हमारा बहुत अच्छा सा भुन गया है, प्याज टमाटर भी बहुत अच्छे से भुन चुकी है, तेल फिर से अलग हो चुका है। तो अभी इस पॉइंट पे हम क्या करेंगे कि जो मैंने छोले उबाल के रखे थे अब इसमें हम ऐड कर देंगे। बहुत ही सिंपल रेसिपी है फ्रेंड्स, बनाएंगे मगर बट रिज़ल्ट इसका बहुत ही अमेजिंग है। ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। थोड़े से मैंने छोले रख लिए हैं, उसको मैं बाद में यूज़ करूँगी। तो इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। और आपको याद होगा कि इसके साथ मैंने एक आलू भी बॉईल किया था, तो आलू को इस तरह से हम ग्रेट करके इसमें डाल देंगे। इससे बहुत अच्छी इसमें बाइंडिंग आएगी, बहुत ही क्रीमी क्रीमी इस, इसका टेक्सचर आएगा, एकदम एकदम ग्रेवी जो है एकदम बिल्कुल क्रीमी बनेगी इसकी। तो इस तरह से हम पूरे में ग्रेट कर लेंगे। अगर आपके पास ग्रेट करने वाला ना हो तो आप हाथ से भी अच्छे से मैश करके इसमें ऐड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आ रही है तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने फैमिली फ्रेंड्स में ज़रूर से शेयर कीजिएगा। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और बहुत ज़्यादा छोले भटूरे की जो साथ हम जो छोले बनाते हैं उसमें बहुत ज़्यादा ग्रेवी नहीं रहती है। अगर आपको मन हो कि थोड़ी ग्रेवी रखनी है तो रख सकते हैं। और जो मैंने छोले रखे थे उसको भी अच्छे से मैंने थोड़ा थोड़ा मैश करके इसमें ऐड कर दिया है। तो बहुत ही ज़बरदस्त हमारे छोले बन के तैयार हुए हैं। तो एक छोटा चम्मच यहाँ पे मैंने कसूरी मेथी को इस तरह से हाथों से क्रश करके इसमें ऐड कर दिया है। और एक आधा छोटा चम्मच इसमें हम गरम मसाला ऐड कर देंगे। इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बिल्कुल लो फ्लेम कर देंगे और लो फ्लेम करके इसे 10 मिनट के लिए हम ढक के छोड़ देंगे। तो यहाँ पे मैंने ढक दिया, अब 10 मिनट के लिए इसे मैं छोड़ देती हूँ और 10 मिनट के बाद मैं आपको दिखाती हूँ हमारे छोले कंप्लीट तैयार हैं। तो चलते हैं हम हमारे भटूरे की तरफ। देख सकते हैं छोले हमारे कितने लाजवाब बन के तैयार हुए हैं, कि इसकी ग्रेवी कितनी गाढ़ी गाढ़ी है, बिल्कुल भी पतली नहीं है और बिल्कुल जैसे छोले भटूरे हम रेस्टोरेंट में या फिर ढाबा में खाते हैं उसी तरह का हमारा छोला बना है। तो देखिए इधर मैंने भटूरे की जो लोई काट काट के रखी थी, अब एक एक लोई को हम लेंगे, इस तरह से हल्का सा राउंड कर लेंगे और जिस पे हम बेलेंगे उस पे भी थोड़ा सा तेल लगा लेंगे, रिफाइन तेल, और उस पे बेलन पे भी हम थोड़ा सा तेल लगा लेंगे ताकि जो भटूरा है बिल्कुल भी आपस में चिपके नहीं और एकदम एकदम इक्वल साइज़ में रहे, वो साइज़ से छोटी ना हो। तो एक एक पेड़ा लेंगे और इस तरह से थोड़ा सा दबा के फ्लैट कर लेंगे और साइड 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 को इस तरह से हल्का सा प्रेस कर देंगे हम और उसके बाद हम इसे बेलेंगे। देख सकते हैं कितनी इजीली ये बेला जा रही है, बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी आप इसको बनाने में। तो थोड़ा-थोड़ा हम उसको घुमा के और क्या करेंगे कि इसे अच्छे से बेल लेंगे। देखिए बिल्कुल भी ये साइज़ में छोटी नहीं होगी। अक्सर हमें ये शिकायत होती है कि हम भटूरे बेलते हैं बड़े साइज़ के, मगर सुकड़ के वो बहुत ही ज़्यादा छोटी हो जाती है। तो आपको जितने भी बड़े बनाने हो आप बना सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे तेल मैंने गरम करके रखा है। तेल जो है बहुत अच्छा सा गर्म होना चाहिए, एकदम बिल्कुल हाई फ्लेम पे तेल में से अच्छी सी हीट आनी चाहिए, तभी आप भटूरे को तेल में डालिएगा, नहीं तो भटूरे कभी फूलेंगे नहीं। कितने भी आप अच्छे भटूरे बना लीजिए, मगर तेल अगर बहुत गर्म नहीं होगा तो भटूरे फूल नहीं पाते हैं। तो देख सकते हैं कितने फूले फूले हमारे भटूरे बने हैं।
देखने ही से आपको पता चल रहा होगा। तो बहुत अच्छा सा तेल गरम रखिएगा और भटूरे को उलट पुलट के हम इसे फ्राई कर लेंगे। तो देखिए बहुत ही ज़बरदस्त हमारे छोले भटूरे बन के तैयार हैं। देख सकते हैं आप कितने फूले फूले हमारे बने हैं भटूरे। मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ। देख सकते हैं कितने अच्छे हमारे भटूरे बन के तैयार हुए हैं। वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने फैमिली फ्रेंड्स में शेयर करना ना भूलिएगा। अब इस रेसिपी को देखने के बाद आपको छोले भटूरे बनाने में कभी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। मेरी सारी टिप्स और ट्रिक्स को फॉलो कीजिएगा, आपके भी छोले भटूरे एकदम परफेक्ट बनेंगे। तो चलती हूँ, इंशाल्लाह फिर लौट के आऊँगी एक ज़बरदस्त सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.